बिहार के मुख्य मंत्रे नितीश कुमार की अधिक्षता में बुद्दवार को क्याबिनेच की बैठक हुई जिसमें 31 एजिंडों पर मुहर लगाया गया है। इसी क्रम में नितीश सरकार ने गाड़ियों पर लगने वाले रजिस्ट्रेशन शुल्क को कम करने का फैसला किया है। ऐसे में आम लोगों के सवाल हैं कि अब कार या बाइक खरीदते हैं तो क्या रजिस्ट्रेशन के लिए कम पैसे लगेंगे? और अगर कम पैसे लगेंगे तो आखिर कितने पैसे लगने वाले हैं? तो बताते चले हम आपको की क्याबनेट सचीव एस सिधार्त ने बताये कि बाइक रजिस्ट्रेशन के लिए पहले 1650 रुपिय लगते थे। अब मात्रे 1150 देने होंगे वही अगर वाहनों के रजिस्ट्रेशन की बात की जाए तो वाहनों के रजिस्ट्रेशन सुल्क में भी काफी कमी आई है। आटो रिक्सा में पहली रजिस्ट्रेशन सुल्क 5650 लगता था यानि के लगबग 6,000 रुपिया लेकिन अब वही घटकर 1150 रुपिय हो गये हैं। यानि के लगबग 5,000 रुपिय कम हुए हैं। अगर आप आटो रिक्सा लेते हैं तो रजिस्ट्रेशन में जो पैसे लगा करते थे 5650 रुपिया इसे घटा कर मात्र 1150 रुपिय कर दिया गया है। ऐसे में इसे कीमत में बहुत बड़ी गिरावट देखी जा रही है। यानि के रजिस्ट्रेशन में आटो के रजिस्ट्रेशन में लगबग 5,000 रुपिय की कमी आई है। इसके अलावा वहीं मोटर क्याब की बात की जाया है। तो मोटर क्याब यानि कार या पैसेंजर ढोने वाले वाहन जैसे विंगर, माक्सी जो 5 सीट से 13 सीट के श्रमता वाले हैं। उनका रजिस्ट्रेशन सुल्ख पहले 23,650 लगता था, अब मात्र 4,150 कर दिया गया है। ये भी काफे ज्यादा है, 20,000 रुपिय कम किये गये हैं, जो कि बहुत बड़ी बात है। यानि कि 5 सीटर वाले कोई पैसेंजर गाड़ी हो चाहे वो कार हो, ऐसे जिसमें या तो 5 सीट हो या तो 13 सीट हो, 5 से 13 के पहले 23,000 रुपिय लगते थे, इसे कम करके मात्र 41,150 रुपे किये गये हैं, लगभग 20,000 रुपे की कमी देखी गई है, इसके अलावा इस तरह अन गाड़ियों के भी रजिस्ट्रेशन शुल्क में काफी कमी कर दी गई है, कहा जाये तो 60 से 70 फीसदी शुल्क में कमी आई है, यानि माना जाये तो 10 लाग की गाड़ी पर पहले 23,30 तक शुल्क लगता था, अब ये काम मात्र 5 से 7,000 रुपे में हो जाएगा, ये सभी शुल वो अन्य राज्यों के अपरेक्षा काफी जादा है, इसके कारण कई लोग बिहार से बाहर जाकर भी गाड़ी खरीद लेते हैं, ऐसे में माना जा रहा है कि जो लोग बाहर जाकर खरीद लेते हैं, वो बिहार से ही खरीदेंगे, इससे बिहार सरकार के रेवेन्यू में वाहन विक्रेता और वाहन डिलर में खुशी देखने को मिली है पटना कि एक बड़े वाहन डिलर नितीन कुमार रिंकु ने कहा कि अभी बिहार में वाहन तो खरीदे जा रही है नेकिन उनका रेजिस्ट्रेशन जादत उत्तर प्रदेश जारखन और पश्रिम मंगाल में किय जा रहा है वजह है कि इन राज्यों में बिहार की अपेक्षा रेजिस्ट्रेशन सुल्क दस से पंद्रव फीसदी तक कम है पनोर्मा ग्रुप जो सोचता है वो करता है आपके अपने सपनों का आश्याना ये लो मुँ मिठा करो आज मैंने अपना जॉब छोड़ दिया अब हम पुर्णिया वापस जाएंगे जॉब छोड़ दिया है मतला ये घर कैसे चलेगा हम करेंगे क्या और माबाबुजी क्या बोलेंगे इसलिए मैं एक और मिठाई का डबा लाए अपने बिजनेस के लिए लोन अप्रूव हो गया अरे लोन अप्रूव हो गया वो तो ठीक है लेकिन पुर्णिया में हम रहेंगे कहां अपना घर भी तो नहीं है वहाँ इसलिए तो एक और मिठाय का डबा अलग से लाया हूँ अपने पुर्णिया में घर ले लिया है पुर्णिया के e-homes panorama में पुर्णिया में panorama group लेकर आये हैं e-homes panorama बड़ा घर, आलिशान जिंदगी और अत्याधुनिक सुविधाओं के सक अड़े अड़े आप क्यों मुझ मिठा करवा रही हो क्योंकि हम घर वापसी जो कर रहे है घर वापसी की खुशी पुर्णिया में e-homes panorama के संग e-homes panorama luxurious lifestyle redefined